हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में। आज के क्लास में Bsc1stsemester वालों के लिए मैथ्स की जो आपकी दूसरी बुक है इंटीग्रल कैलकुलस, इस इस बुक का ये चैप्टर लेकर आए हैं Ch- Rectification. भाई ये चैप्टर की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन इससे भी आते हैं एग्जाम में, और साथ में ये चैप्टर बहुत बड़ा भी नहीं है और साथ में बहुत ईजी ये क्वेश्चन, ये पूरा चैप्टर बहुत आसान है, क्योंकि ये चैप्टर जो है अगर आप कर्वेचर चैप्टर पढ़ चुके हैं ना, कर्वेचर तो हमने आपको पूरा पढ़ा दिया, टेंजेंट वाला भी पूरा पढ़ा दिया था, तो अगर आपने ढंग से पढ़ा है कर्वेचर चैप्टर तो भाई आप ये चैप्टर बहुत आसान तरीके से समझ सकते हैं। वहाँ पर हमने जो आपको फॉर्मूले लिखवाए थे इस चैप्टर में भी वही फॉर्मूले हैं। जैसे कि आपने आपको हमने D S upon D x का फॉर्मूला बताया था, पोलर फॉर्म के लिए, कार्टेशियन फॉर्म के लिए बताया, पैरामीट्रिक फॉर्म के लिए बताया, तो वही सारे फॉर्मूले यहाँ पर लगेंगे। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आपको इसके फॉर्मूले ही बता देते हैं। अगर आपने कर्वेचर चैप्टर नहीं पढ़ा है तो डिस्क्रिप्शन में हम आपको प्लेलिस्ट दे देंगे, तो उस चैप्टर को ज़रूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि वो चैप्टर्स के अगर आप अच्छे से समझ लेते हैं तो ये तो आपके ढंग से समझ में आ ही जाएगा। तो देखिए सबसे पहला फॉर्मूला कार्टेशियन फॉर्म के लिए, पता है कार्टेशियन फॉर्म एक्स और वाई में होती है। अगर y बराबर एफ एक्स ऐसा कोई हमारा कर्व दे रखा होगा तो हम क्या यही तो हम फॉर्मूला लगाते थे कर्वेचर में, भाई यही तो फॉर्मूला लगाया था, या टेंजेंट में हमने यही तो फॉर्मूला लगाया था, डी एस अपॉन में d x is equals to under root में वन प्लस डी वाई अपॉन में डी एक्स। वहां पर हमने क्या बताया था कि अगर कोई कर्व दे रखा हो y बराबर c cos hyperbolic x upon में c, तो देखिए x और y में है, इसका क्या करिए एक बार डिफरेंशिएट कर दीजिए, यहाँ पर वैल्यू रखिए और आपका वैल्यू आंसर आ जाएगा। यही तो किया था। अब देखिए ऐसे ही बस इसमें थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है। यहाँ पर अगर हम मान लें ये जो s है ये किसी कर्व की लेंथ है, कोई भी कर्व हमने मान लिया ये बनाया, इस कर्व की जो ये चीज़ है ये लेंथ हमने मान लेते हैं s मान ली, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, आप दोनों तरफ क्या करिए इसका इंटीग्रेशन कर दीजिए। इंटीग्रेशन भाई कैसे होता है, इधर भी इस तरीके से निशान बना दीजिए, इधर dx आ जाएगा, इधर भी निशान बनेगा मतलब इंटीग्रेशन का, और dx आ जाएगा। ये वाले dx से ये कैंसिल हो जाएगा और ये इंटीग्रेशन के साइन से d भी हट जाएगा, तो कुल मिलाकर ऐसा आ गया। उसके बाद ये इंटीग्रेशन जैसा है वो ऐसे ही रहेगा और साथ में ये उधर वाला साइड पूरी सेम रहेगी और साथ में लिमिट हम लगा देंगे ए टू बी, ठीक है। जो लिमिट जो है वो आपको क्वेश्चन में दे रखी होगी, यहाँ पर हमने ए से बी मान रखी है। तो हमारा फॉर्मूला क्या हो जाएगा Ch- Rectification में कार्टेशियन फॉर्म का। अगर आपसे क्वेश्चन कुछ इस तरीके से आता है कि find the length of the curve, क्या लिखा जाएगा, लेंथ ऑफ the curve, मतलब आपको लेंथ निकालनी पड़ेगी। अगर कार्टेशियन फॉर्म में हमारा कर्व होगा तो आप डायरेक्ट वहां पर ये फॉर्मूला लगाएंगे और आपका डिफरेंशिएट करके यहाँ वैल्यू रख देंगे, आंसर आ जाएगा। उसके बाद अगर फॉर्म कार्टेशियन में ही है लेकिन यहाँ पर दे रखा होगा x बराबर में f, यहाँ पर होगा y, ठीक है। ऊपर वाले कर्व में क्या था, इधर y था, इधर एक्स था, अगर उल्टा हो जाता है, इधर एक्स दे रखा हो और इधर वाई, यहाँ पर गलत लिखा हो, यहाँ पर वाई हो, तब आप क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, फॉर्मूला वही रहेगा, बस इसको उल्टा कर देंगे, dy upon D x को उल्टा करके क्या आ जाएगा, डी एक्स अपॉन में डी वाई, बाकी पूरा फॉर्मूला सेम है। उसके बाद बात करें पैरामीट्रिक फॉर्म की, तो पैरामीट्रिक फॉर्म हमेशा टी में चलती है, तो एक्स और वाई तो उसमें होगा, उसमें टी फंक्शन चल रहा होगा। तो अगर ऐसा कोई फंक्शन दे रखा है, ऐसा कोई कर्व दे रखा है, तो ये फॉर्मूला लगेगा। सेम ये फॉर्मूला आपको हमने लिखवाया था, बट उसमें इंटीग्रेशन नहीं था, इंटीग्रेशन आप इसमें लगा देंगे, और डी एस अपॉन में डी एक्स था तो यहाँ से भाई ये हट जाएगा, डी एक्स मतलब उसमें डी टी था तो डी टी उठकर इधर आ जाएगा और इंटीग्रेशन में हमारी लिमिट आ जाएगी ए से बी। अब उसके बाद अगर बात करें पोलर फॉर्म की, आर और थीटा में चलती है, पूरा फॉर्मूला देखिए यही तो था आपका, वहां पर फिर से यही करेंगे, डी एस अपॉन में डी थीटा होता है, यहाँ से डी थीटा उठ के इधर आ जाएगा और ये डी एस को आप हटा देंगे, इंटीग्रेशन लगा देंगे, लिमिट हो जाएगी अल्फा से बीटा। उसके बाद फिर वही चीज़ है, अगर आप इसको चेंज कर दें, मतलब आर और थीटा को हटा के थीटा और आर कर दें, तो आपके फॉर्मूले में क्या होगा, थोड़ा सा बस चेंज हो जाएगा, इस यहाँ पर आर स्क्वायर की जगह केवल वन हो जाएगा और ये वाली चीज़ पलट जाएगी, जैसे ऊपर भी कार्टेशियन फॉर्म में बताया था वैसे ये वाली चीज़ पलट जाएगी और साथ में मल्टीप्लाई में आर आ जाएगा। तो तीनों फॉर्मूले हमने आपको बता दिए हैं, इस पूरे चैप्टर में इन तीन फॉर्मूले के अलावा कोई भी फॉर्मूला नहीं लगेगा। तो जितने क्वेश्चन आज के क्लास में बताएंगे उनको अच्छे से पढ़ लीजिएगा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और अगर इससे रिलेटेड कोई भी सवाल आ जाए, मतलब कि अगर कोई भी क्वेश्चन आता है लेंथ ऑफ the curve निकालने के लिए, तो आप यही सवालों में, उन सवालों में इसी फॉर्मूले का यूज़ करके लगाएंगे। तो चलिए पहला सवाल बताते हैं। देखिए पहला सवाल ही है काफ़ी इंपॉर्टेंट कि शो that the curve ये दे रखा है बिटवीन the point दे रखे हैं x बराबर जीरो एक्स बराबर पाई बाई थ्री पर और is log two plus root three, ये आपको प्रूव करना है। कैसे करेंगे, तो सबसे पहले हमको लिख लेना है कर्व जो दे रखा है, लिख लिया कर्व को, d y upon d x निकाल लिया। क्यों, क्योंकि देखिए साफ साफ दिख रहा है ये कर्व क्या है, वाई बराबर एफ एक्स में है, एक्स और वाई में है, यानी कि आपको कौन सा फॉर्मूला लगाना है, ये वाला। तो इसमें d y upon d x की नीड पड़ेगी, तो हमने क्या किया, इसको निकाल लिया पहले ही। कैसे निकाला, तो भाई देखिए लॉग एक्स का क्या होता है, वन अपॉन एक्स, एक्स का काम कौन कर रहा है यहाँ पर, सेक एक्स, सेक एक्स का फिर से होगा तो क्या हो जाएगा, सेक एक्स टेन एक्स होता है, तो सेक एक्स से सेक एक्स कैंसिल हो जाएगा, डायरेक्ट टेन बचेगा, तो डायरेक्ट हमने यहाँ पर टेन लिख दिया। आप पूरा सॉल्व करके दिखा दीजिएगा। लिमिट देखिए दे रखी है जीरो से पाई बाई थ्री लिख दी, अब लगा दीजिए, फॉर्मूला लगाया, लिमिट लगा दी जीरो से पाई बाई थ्री, इसमें आप सॉल्व करेंगे इसको, वन प्लस टेन स्क्वायर होता है सेक स्क्वायर, अंडर रूट चल रहा है, स्क्वायर से अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा, केवल सेक बचेगा। सेक का इंटीग्रेशन जब आप करेंगे तो log sec x tan x आता है, लिमिट आप इसमें लगा देंगे, वैल्यूज़ को आप रखेंगे तो आपका आंसर जो है, जो प्रूवमेंट कहा जा रहा था वो मिल गया।
उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फिलहाल इसमें आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, बस आपको ये सोचना होगा कि कर्व ये कौन सा दे रखा है। कर्व तो आपको क्वेश्चन देख के ही समझ में आ जाएगा, फॉर्मूला लगाइए और आपका आंसर मिल जाएगा उसको सॉल्व करने के बाद। अब देखिए अगला क्वेश्चन, ये आपको कर्व दे रखा है, लिमिट भी आपको दे रखी है। पहली चीज़ इसका d y upon d x निकाल लीजिए, क्योंकि एक्स और वाई में है तो d y upon d x की जरूरत पड़ेगी सवाल में हमें फॉर्मूले में रखने के लिए। पहले क्या किया हमने, फॉर्मूला आपने पढ़ा था लॉग एम अपॉन एन का क्या होता है, log m minus log n। तो क्या किया, log m minus लगाया, log n formula खोल दिया। उसके बाद क्या किया, इसको डिफरेंशिएट कर दीजिए। log x का क्या होता है, वन अपॉन एक्स, एक्स कर दिया, e की पावर x का फिर से होगा तो e की पावर x आ गया। ऐसे यहाँ पर भी क्या किया, इसका डिफरेंशिएशन कर दिया, दोनों में e की पावर x common था, कॉमन ले लिया और इसमें एलसीएम लेके हमारा इतना आ गया, e की पावर x से e की पावर x cancel हो गया। कुल मिलाकर हमको dy upon D x मिल गया। थोड़ा जल्दी बताया है, लेकिन फिलहाल अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर आप बहुत आराम से dy upon D x निकाल सकते हैं। नॉर्मली हमने यहाँ पर क्या किया है, डिफरेंशिएशन किया है बस। अब क्या करेंगे, वैल्यू में हम आपको क्या करा, वैल्यू पुट कर दी यहाँ पर और लिमिट लगा दी वन से टू जो हमको क्वेश्चन में दे रखी है। सॉल्व करेंगे, ये इधर एलसीएम लेंगे तो ये इधर चला जाएगा और ये इधर जाकर इस फॉर्मूले को भी खोल देंगे, a square a a minus यहाँ पर होगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला खुल जाएगा। क्या होता है, a square minus b square, sorry a square plus b square minus का टू ए बी, फॉर्मूला खोल दिया। इसको सॉल्व करेंगे तो इतना आ जाएगा। ऐसा करने से क्या हुआ, ऊपर वाला भी ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन जाएगा। दोनों नीचे स्क्वायर है, अंडर रूट भी लगाए तो स्क्वायर से अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा, इतना बचेगा। उसके बाद यहाँ से हमने ई की पावर एक्स को कॉमन ले लिया, कैंसिल कर दिया। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो ये केवल इतना बचा है, नीचे वाले को टी मानिए, ऊपर वाला आपका बन जाएगा और कुल मिलाकर आपका जब बन जाएगा तो हम क्या करेंगे, लिमिट अभी चेंज मत करिएगा। जब हम लिमिट अगर नहीं चेंज करेंगे तो वन अपॉन टी का क्या हो जाता है, लॉग टी। लिमिट नहीं चेंज करी तो आपको टी की पहले वैल्यू पुट कर देनी होगी, तो वैल्यू पहले पुट कर दी, अब लिमिट को आप लगा दीजिए और आपका आंसर यहाँ पर आ जाएगा। तो समझ में आया कितना सरल है। बेसिकली हमने क्या किया है, केवल डिफरेंशिएशन थी तो किया है। तो नॉर्मली बार बार आपसे यही कह रहे हैं कि डिफरेंशिएशन अच्छे से करना आना चाहिए और भाई ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही देखिए अगला सवाल, ये देखिए ये भी कई बार पूछा गया है, प्रूवमेंट पूरा दे रखा है, साफ साफ लिखा है इंट्रिंसिक इक्वेशन है, यानी कि यहाँ पर देखिए एस और साई में चल रही है, तो एस और साई में जब भी इक्वेशन चलती है तो उसे कौन सी इक्वेशन बोलते हैं, इंट्रिंसिक इक्वेशन। यहाँ पर भी वही किया है, कर्व जो दे रखा है उस कर्व को लिख लिया, देखिए लिख लिया। अब क्या किया, यहाँ से वाई का मान निकाल लिया, क्यों, क्योंकि हमको d y upon d x निकालना है, निकाल लिया d y upon d x, formula लगाया, लेकिन यहाँ पर इंट्रिंसिक इक्वेशन है, हमने आपको बताया था कि इंट्रिंसिक इक्वेशन में जब भी d y upon d x है उसको क्या लिखते हैं हम, टेन साई लिखते हैं। तो ये हमारा टेन साई की वैल्यू भी मिल गई और साथ में d y upon d x भी निकल गया। अब क्या करेंगे, वही जो हमने बताया फॉर्मूला लगाया, लिमिट हो जाएगी जीरो से एक्स। अब क्या किया, इसमें वैल्यू को आप पुट करेंगे। अब अगर आप इसका इंटीग्रेशन करेंगे, थोड़ा सा यहाँ पर इंटीग्रेशन ही थोड़ा सा डिफिकल्ट है, क्या किया, अंडर रूट हटा के पावर वन बाई टू लगा दी, क्योंकि वन बाई टू का मतलब अंडर रूट ही होता है।
इंटीग्रेशन इसका देखिएगा, इसका इंटीग्रेशन कैसे, जैसे आप x की पावर n का इंटीग्रेशन करते हैं, कैसे करते हैं जल्दी से बताइए। इसका इंटीग्रेशन क्या होता है, यही तो होता है x की power n plus one upon में n plus one, यही तो होता है। तो यही किया है हमने। ये देखिए ये दे रखा था, इसमें आप पावर में वन प्लस जोड़ेंगे तो थ्री बाई टू पावर हो जाएगी। फिर क्या किया हमने, अपॉन में भी ये पावर आती है one plus half plus one ये आएगी, तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो भी थ्री बाई टू आएगा। जब ये इधर जाएगा पलटेगा तो उल्टा हो जाएगा T by two, two by three, तो उल्टा हो गया। केवल हमने इस वाले फॉर्मूले को खोला है, तो ये कुछ इस तरीके से खुलेगा। अब यहाँ पर देखेंगे वहाँ पर x चलता है, यहाँ पर तो ये चीज़ एक्स्ट्रा है ना x के साथ में, तो जो चीज़ एक्स्ट्रा होती है उसको हम अपॉन में कर देते हैं। तो नौ अपॉन में फोर है, ये एक्स्ट्रा था तो ये अपॉन में पहुंच जाएगा। लिमिट लगा दी जीरो से x। अब इस लिमिट को तो सॉल्व कर लेंगे, कैसे करेंगे, ये इधर चला जाएगा, इतना आ गया, जब ये इधर जाएगा तो पलट जाएगा। अब इसमें आप लिमिट रखेंगे तो पहली बात जब ये x रखेंगे तो इतना ही रहेगा। जब आप इसमें ज़ीरो लिमिट रखेंगे, माइनस लगाएंगे, लिमिट कैसे रखते हैं, पहले लिमिट रखते हैं, माइनस लगाते हैं, फिर दूसरी लिमिट को रखते हैं, यानी upper limit minus lower limit. तो पहली लिमिट को रखा, फिर माइनस लगाया। जब आप वन रखें, मतलब जब आप यहाँ पर ज़ीरो रखेंगे इस लिमिट में एक्स की जगह पर, तो ये पूरा ज़ीरो हो जाएगा, केवल क्या बचेगा वन। अब यहाँ पर काम आएगा टेन साई वाला कमाल। तो देखिए यहाँ पर टेन साई का हमने फॉर्मूला बताया था आपको, ये टेन साई की वैल्यू आपकी निकल कर आई थी। अगर यहाँ से हम ये अंडर रूट को हटा दें यहाँ से, या दोनों तरफ हम स्क्वायर कर दें, तो आपका यही तो बन जाएगा। साथ में हमने यहाँ पर लिख भी रखा है, स्क्वायर करेंगे तो आपकी ये बन जाएगा, मतलब आपको इसकी जगह पर वैल्यू पुट करनी पड़ेगी। क्या पुट कर दिया, टेन स्क्वायर साई, और पावर चल ही रही है साथ में, उसको भी चलाते रहे। One plus tan square psi बन जाएगा सेक स्क्वायर, क्या बन जाएगा, सेक स्क्वायर बन जाएगा। और सेक स्क्वायर पावर चल रही three by two, two two से टू हो गया कैंसिल, केवल आ गया सेक क्यूब। साथ में जो इधर वाला इंतजाम चल रहा था सत्ताईस को उधर पहुंचा दिया, तो हमारा प्रूवमेंट हमारा हो गया twenty seven S is equals to eight a sec cube psi minus का वन। बहुत जल्दी सवाल को बताया है, लेकिन अगर आप धीरे धीरे समझेंगे तो समझ में आ जाएगा। क्यों जल्दी बता रहे हैं, क्योंकि हम भाई कर्वेचर में, टेंजेंट में यही सब बताते हुए आए हैं। अब धीरे धीरे क्लास बताएंगे तो तो क्लास बड़ा हो जाएगा, वैसे भी बड़ी हो जाती है, तो आपका टाइम ज़्यादा ना वेस्ट हो, तो इसलिए हम जल्दी जल्दी सवालों को करा रहे हैं। आप अगर इसको ध्यान से देखेंगे तो बहुत कठिन नहीं है, बहुत सरल ये चैप्टर है, बस आपने अगर कर्वेचर पढ़ा हुआ है तब। अब देखिए इसमें एक और सवाल है, साइक्लॉइड की इक्वेशन दे रखी है और इसमें भी वही करना है, इसमें भी आपको इंट्रिंसिक इक्वेशन का प्रूवमेंट दे रखा है एस और साई में। तो जब भी आपको बताया था एक्स और वाई हो टी में फंक्शन चलता है, तो हमारा कौन सा फॉर्मूला लगता है भाई, पहले हम आपको फॉर्मूला ही दिखा देते हैं। फॉर्मूला कहाँ गया, फॉर्मूला भाई ये रहा। जब हमारा x और y चलता है और फंक्शन t में चलता है तो ये वाला फॉर्मूला तो लगाते हैं। तो इस फॉर्मूले में किसकी ज़रूरत आपको पड़ेगी, dx upon D T की और dy upon D T की। तो जब हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हम पहले ही नहीं निकाल लेंगे। तो भाई हमने क्या किया, इस वाली चीज़ में, इस क्वेश्चन में हमने पहले ही निकाल लेते। ये देखिए ये रहा क्वेश्चन हमारा, इस क्वेश्चन में हमको ज़रूरत पड़ेगी dx upon D T की और dy upon D T की, तो निकाल लेते हैं। X दे रखा था, इंटीग्रेशन कर दिया t, सॉरी डिफरेंशिएशन कर दिया t के रिस्पेक्ट में, इतना आ गया। ऐसी y दे रखा था तो dy upon D T भी निकल आया। उसके बाद क्या किया, अब यहाँ पर हमने dy upon D x भी निकाल लिया। क्यों? क्योंकि अभी हमको टेन साई की भी ज़रूरत पड़ेगी, तो टेन साई के लिए हमने dy upon D x निकाला। अगर नहीं, अब अगर हमारी इंट्रिंसिक इक्वेशन नहीं होती तो हम ये निकालते ही नहीं, डायरेक्ट फॉर्मूला लगाते और हो जाता। लेकिन ये इंट्रिंसिक इक्वेशन है तो आपको साई तो लाना ही पड़ेगा। और तो हमने इसको लिए क्या किया, dy अपॉन में dt और अपॉन में dx upon में dt, ऐसा लिखने से क्या हुआ, t से t cancel होगा तो dy upon D x ही आ जाएगा। तो क्या किया, केवल डिवाइड कर दिया, पहली बार क्या किया, दूसरे वाले को पहले वाले से डिवाइड कर दिया। डिवाइड करेंगे फिर वहीं पर हमने आपको बताया था कॉस में जब भी प्लस और माइनस होता है वन, तो हम क्या करते हैं, इसको कैंसिल करने के लिए फॉर्मूला लगाते हैं। तो ये हमने फॉर्मूला लगा दिया, वन से वन हो जाएगा कैंसिल, ऐसे टू से टू भी कैंसिल हो जाएगा, कॉस से कॉस भी कैंसिल हो जाएगा, नीचे केवल एक कॉस टी बाई टू बचेगा, ऊपर एक साइन है और साइन अपॉन कॉस क्या बन गया, टेन बन गया। यहाँ से टेन और टेन भी कैंसिल होकर केवल साई आपका मान मिल जाएगा टी बाई टू मिल गया। अब आपने क्या किया, फॉर्मूला लगा दिया, वैल्यू को पुट करिए, दोनों का स्क्वायर कर दीजिए, तो इस तरीके से फॉर्मूला खुलता चला जाएगा। बेसिकली कैलकुलेशन करी गई है, यहाँ पर ए प्लस बी का होल स्क्वायर खोला, ए स्क्वायर, यहाँ पर देखिए A square plus B square plus two A B, पूरा फॉर्मूला खोल दिया। ए को हमने पहले ही बाहर निकाले, जब ये वाला ए बाहर निकलेगा तो अंडर रूट भी है स्क्वायर भी है, तो अंडर रूट से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, केवल ए हो जाएगा। लिमिट क्या चलेगी, तो इंट्रिंसिक इक्वेशन है टी है पैरामीट्रिक फॉर्म वाली, तो हमारी क्या चलेगी लिमिट जीरो टू टी चलेगी। अब यहाँ पर जब आप देखेंगे, सॉल्व करेंगे सवाल को, तो ये चीज़ बची हुई है one plus two cos t, साथ में ये पूरा जो सर्वसमिका बन रही है इसकी वैल्यू होती है वन, वन और वन मिलकर क्या हो जाएगा टू, तो यानी बेसिकली आपका क्या बचा two plus two cos t, two यहाँ से कॉमन आ गया, ब्रैकेट में बचेगा वन प्लस कॉस टी, फिर वही चीज़ आ गई, भाई वन आपको कैंसिल करना होगा तो फिर वन कैंसिल करने के लिए फॉर्मूला लगाया। अब यहाँ पर अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो टू टू ज़ा हो जाएगा फोर और आ जाएगा cos square t by two under root में। जब ये अंडर रूट से बाहर निकलेगा तो फोर का हो जाएगा टू और कॉस स्क्वायर है तो स्क्वायर से अंडर रूट कैंसिल होकर केवल कॉस बचेगा। तो बेसिकली केवल कैलकुलेशन करी गई है भाई, इतना तो आपको समझ में आ ही जाएगा, आखिरकार बीएससी आप कर ही रहे हैं। अब क्या किया, नॉर्मली इसका डिफरेंशिएशन कर दिया। कॉस टी का क्या होता है डिफरेंशिएशन, भाई साइन टी होता है, लेकिन यहाँ पर टी नहीं है, टी बाई टू है, तो वन अपॉन टू का फिर से हो जाएगा, मतलब वो अपॉन में पहुंच जाएगा। तो साइन का सॉरी कॉस का क्या हो गया साइन, और वन अपॉन टू अपॉन में पहुंच जाएगा क्योंकि इसका दोबारा, क्योंकि ये एक्स्ट्रा दे रखा है। लिमिट लगा दी जीरो से टी, जब आप इस लिमिट को यहाँ पर रखेंगे तो अपर लिमिट रखी टी थी तो टी ही रहा, जीरो जब आप रखेंगे तो साइन जीरो क्या होता है, जीरो ही होता है, तो जीरो हो गई, मतलब upper limit minus lower limit. अब केवल आपका इतना ही तो बचा, रख दिया। अब आपने टी बाई टू किसके बराबर था, साई के बराबर था, जब हमने निकाला था टेन साई से, तो इसकी जगह पर आप साई रख दीजिए। तो देखिए एस और साई में हमारी इक्वेशन आ चुकी है, प्रूवमेंट भी हो गया है, यानी कि ये इंट्रिंसिक इक्वेशन प्रूफ हो गई है। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। साथ में आपको बता देते हैं ये जो Ch- Rectification चैप्टर था ये पूरी तरीके से ख़त्म हो गया है, मतलब कि पूरा कंप्लीट आपको करा दिया है। अगर आपसे कोई भी सवाल इससे आता है, फिलहाल तो जितने भी इंपॉर्टेंट थे वो करा दिए, लेकिन अगर कोई भी सवाल आता है बेसिकली आपको इन फॉर्मूलों पे ध्यान दे देना है। केवल इन तीन फॉर्मूलों को अच्छे से याद कर लीजिएगा। आपके Ch- Rectification से कोई भी सवाल आए और आप कैसे पहचानेंगे, तो भाई लिखा होगा लेंथ ऑफ द कर्व, तो आप समझ जाएंगे कि इस चैप्टर से ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो आप उस सवाल को लगाकर अपना जो नंबर है वो आप बना सकते हैं। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस क्लास में इतना ही, अगले क्लास में मिलेंगे अगले नए टॉपिक के संग। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, तो वहाँ ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिएगा जाकर। डिस्क्रिप्शन में हम आपको इसकी प्लेलिस्ट भी दे देंगे। तो इस क्लास में इतनी रखते हैं, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।